नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे बिहार में लगे नाइट Curfew के बारे में। इसके साथ साथ हम ये भी जानेंगे कि क्या खुलेगा और क्या रहेगा बंद। Bihar में बढ़ते कोरोना संक्रमण को देखते हुए सीएम NitishKumar ने फिलहाल लॉकडाउन लगाने से इनकार किया है। सरकार ने कोरोना गाइडलाइन के तहत प्रदेश में नाइट Curfew लगाने का निर्णय लिया है। मुख्यमंत्री NitishKumar की अध्यक्षता में कोरोना क्राइसिस मैनेजमेंट की बैठक में इससे जुड़े तमाम फैसले लिए गए। इसमें राज्य में पंद्रह मई तक सभी शैक्षणिक संस्थान यानी कि स्कूल कॉलेज बंद रहने की बात कही गई है। जारी गाइडलाइन में कहा गया है कि राज्य के सभी सरकारी और गैर सरकारी कार्यक्रम अब पाँच बजे तक ही खुलेंगे। पहले छह बजे तक खोलने का इजाजत दी गई थी। Bihar में रात नौ से सुबह पाँच बजे तक के लिए Curfew रहेगा। हालांकि यह प्रतिबंध बस, हवाई और रेलवे यात्रियों पर लागू नहीं रहेगा। वहीं अब सभी दुकानें, प्रतिष्ठान, फल व सब्जी मंडी, मांस मछली की दुकानें अब शाम छह बजे तक के लिए ही खुलेंगी। अभी तक इन्हें शाम सात बजे तक खोलने की इजाजत थी। सुबह में जब भी चाहे दुकान खोल सकते हैं। मुख्यमंत्री NitishKumar ने कहा है कि राज्य स्तरीय और अंतर जिला सार्वजनिक परिवहन पर कोई रोक नहीं रहेगी। गौरतलब है कि सार्वजनिक वाहनों के लिए पहले से पचास फीसदी यात्री के साथ सफर करने की अनिवार्यता लागू है। सीएम ने यह भी कहा कि हम लोगों ने फैसला लिया है कि शहर हो या गांव, जहां भी कोरोना मरीज मिलेंगे उस क्षेत्र को पिछले साल की भांति कंटेनमेंट जोन बनाएंगे। इस साल अभी तक माइक्रो कंटेनमेंट जोन बनते थे। कंटेनमेंट जोन में जांच, इलाज आदि की पूरी व्यवस्था रहेगी। खासकर होम आइसोलेशन में रहने वाले लोगों की हर तरह से निगरानी की जाएगी। वहीं अनुमंडल स्तर पर क्वारंटीन सेंटर बनेंगे। सीएम ने यह भी कहा कि राज्य के सभी धार्मिक स्थल 15 मई तक बंद रहेंगे। सार्वजनिक स्थलों पर किसी भी तरह के आयोजन नहीं होंगे। इसके अलावा सभी cinema hall, mall, gym, club, park व उद्यान भी 15 मई तक पूरी तरह से बंद रहेंगे। रेस्टोरेंट, ढाबा और भोजनालय में भी बैठकर खाने पर प्रतिबंध कर दिया गया है। हालांकि होम डिलीवरी और टेक अवे रात नौ बजे तक ही रहेगी। गौरतलब है कि पिछले सिनेमा हॉल, रेस्टोरेंट, ढाबा और भोजनालय को 50 फीसदी ग्राहक क्षमता के साथ खोलने की अनुमति दी गई थी, जिस पर अब पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया गया है। इसके साथ ही यह भी कहा गया है कि दाह संस्कार, शादी विवाह को छोड़ सभी सार्वजनिक कार्यक्रमों पर रोक रहेगी। सार्वजनिक स्थलों पर सरकारी और निजी कार्यक्रम बंद रहेंगे। कफन और अंतिम संस्कार के लिए 25 लोगों की इजाजत होगी। वहीं शादी विवाह के लिए 100 लोगों की अनुमति दी गई है। इसके साथ ही जिला प्रशासन को यह भी कहा गया है कि भीड़ भाड़ और सब्जी मंडियों को अलग व्यवस्थित किया जाए। जिला प्रशासन को धारा 144 लागू कर भीड़ नियंत्रण करने का अधिकार दिया गया है। जारी गाइडलाइन में यह भी बताया गया है कि गाइडलाइन का पालन नहीं करने वालों को आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 की धारा इक्यावन से 60 एवं भारतीय दंड संहिता की धारा 188 के प्रावधानों के अंतर्गत दंडात्मक कार्रवाई की जाएगी। गाइडलाइन में जारी प्रतिबंध के बीच में आवश्यक सेवा जैसे कि परिवहन, बैंकिंग, डाक, स्वास्थ्य एवं इससे संबंधित सेवा जैसे कि फायर, पुलिस, एम्बुलेंस पर छूट रहेगी। ई कॉमर्स से जुड़े संस्थानों को भी छूट दी गई है। तो ये थी Bihar में कोरोना को लेकर नई जारी की गई गाइडलाइन। Bihar और Bihar से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।